तो Roman Reigns ने रिएक्ट किया अपनी दो साल की टाइटल रेन के ऊपर और क्या 24/7 चैंपियनशिप wwe से जा चुकी है। और बात करेंगे रॉ की रेटिंग्स के बारे में जो कि इस हफ्ते बहुत ही कमाल की आई है और कौन वो सुपरस्टार हो सकता है जिसके साथ Happy Corbin एक टैग टीम में काम करना चाहेंगे और साथ ही साथ क्या उन्होंने कहा brock lesnar के साथ काम करने के बारे में और Braun Strowman से जुड़ी हुई एक छोटी सी अपडेट है। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं 24/7 चैंपियनशिप के बारे में और रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग wwe ने क्वाइटली रिटायर कर दिया 24/7 चैंपियनशिप को और इसका सबूत हमें रॉ पर भी देखने को मिला जब रॉ के मेन इवेंट में डेना ब्रूक को बैक स्टेज दिखाया जाता है, लेकिन उनके पास 24/7 चैंपियनशिप नहीं होती और इससे हमें ये पता लग रहा है कि ट्रिपल एच ने शायद मेन रोस्टर से 24/7 चैंपियनशिप को हटा दिया है। अगली अपडेट Braun Strowman को लेकर जुड़ी है और रिंग साइड न्यूज की तरफ से एक अपडेट आती है जिसमें वो कहते हैं कि ट्रिपल एच सभी आइडियाज के लिए ओपन है और वो ये कहते हैं कि Braun Strowman का wwe में रिटर्न तभी होगा अगर wwe के पास उनके लिए कोई प्लान होता है और अगर प्लान्स नहीं होते तो शायद वो नहीं आएंगे। तो रिसेंटली Happy Corbin अपने ट्विटर अकाउंट पर एक क्वेश्चन आंसर का सेशन करते हैं जहां पर एक फैन उनसे पूछता है कि अगर आपको टैग टीम में काम करने का मौका मिले तो आप किसके साथ करना चाहोगे और इस पर बैरन कॉर्बिन ऑस्टिन थ्योरी का नाम लेते हैं और अगर कभी हमें फ्यूचर में ये साथ देखने को मिलता है तो ये कमाल की टैग टीम हो सकती है। इसके अलावा एक फैन उनसे पूछता है कि क्या तुम फ्यूचर में brock lesnar के साथ काम करना चाहोगे, जिस पर वो ये जवाब देते हैं कि ये मेरे हाथ में तो नहीं है, लेकिन अगर मुझे मौका मिलेगा तो मैं जरूर करना चाहूंगा। तो अब बात कर लेते हैं रॉ की रेटिंग्स की जो कि सामने आ चुकी हैं और डेफिनेटली रॉ को रेटिंग्स में काफी फायदा हुआ है क्योंकि पिछले वीक जो रॉ की Viewership थी वो थी 2.005 मिलियन व्यूअर्स, लेकिन इस हफ्ते वो बढ़कर 2.107 मिलियन व्यूअर्स हो चुकी है जो कि रॉ के लिए एक बहुत ही कमाल की बात है। और बताया जा रहा है कि यूएसए नेटवर्क भी रॉ से काफी खुश है। तो रिसेंटली फिन बैलर का एक इंटरव्यू होता है जहां पर वो कई सुपरस्टार्स के नाम लेते हैं जिन्हें वो जजमेंट डे में देखना चाहते हैं, जैसे कि एजे स्टाइल्स, गुंथर और भी कई सुपरस्टार्स। लेकिन यहाँ पर एक नाम जो कि बहुत इंटरेस्टिंग था वो था the beast Brock Lesnar का और वो कहते हैं I would love to see Brock Lesnar in Judgment Day. तो गाइस सोचो अगर कभी हमें ऐसा देखने को मिलता है और जजमेंट डे के लीडर बन जाते हैं brock lesnar तो हमें wwe में क्या ही तबाही देखने को मिलेगी। तो रिसेंटली wwe और अमेजॉन कंपनी ने मिलकर कई लोगों पर लॉसूट फाइल किया है और वो इसीलिए क्योंकि वो wwe के फेक टाइटल और चैंपियनशिप को ऑनलाइन बेच रहे थे और कहा जा रहा है ऐसे फेक टाइटल अमेजॉन स्टोर पर भी बिक रहे थे। तो अगर आप भी कभी चैंपियनशिप मंगवाना चाहते हैं तो आप wwe की ऑफिशियल साइट से ही मंगवाएं। तो हमारी फाइनल अपडेट हमारे ट्राइबल चीफ Roman Reigns से जुड़ी है। तो wwe के ऑफिशियल अकाउंट से एक ट्वीट आता है जहां पर वो Roman Reigns को 2 ईयर Title Reign के लिए कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं और इसी ट्वीट को Roman Reigns रिट्वीट करके लिखते हैं कि एक ऐसा रन जो कि पहले कभी नहीं हुआ, मुझे हर कैटेगरी में सक्सेस मिली और कुछ ऐसा ही टॉप ऑफ द माउंटेन दिखता है, इसीलिए मुझे एक्नॉलेज करो और मेरे काम को अप्रिशिएट करो। तो Roman Reigns ने हमेशा की तरह एक bold statement दिया है, लेकिन देखते हैं हमारे ट्राइबल चीफ अपनी चैंपियनशिप को रिटेन कर पाते हैं या नहीं। बाकी आज की ये वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके जरूर बताना कि आप brock lesnar को जजमेंट डे में देखना चाहोगे या नहीं। बाकी मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।